तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन, दो चैप्टर आज के इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि ये दोनों चैप्टर गज़ल है और इन दोनों गज़ल के जो राइटर है यानी कि शायर वो एक ही है, yagana changezi, इसीलिए एक ही वीडियो में दोनों चैप्टर कंप्लीट कर दे रहे हैं। yagana changezi की गज़ल को आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। हालांकि इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को मिर्ज़ा गालिब की गज़ल को पढ़ा चुकी थी। टोटल आप लोगों को छः गज़ल पढ़ना है ना, तो दो आप लोग पढ़ चुके हैं मिर्ज़ा गालिब की। आज के इस वीडियो में दो yagana changezi की पढ़ेंगे और इसके अगले वाले वीडियो में खलीलुर रहमान आज़मी की दो गज़ल पढ़ेंगे। छः चैप्टर तीन वीडियो में आराम से कंप्लीट हो जाने वाला है, ठीक है। तो इसके पहले वाले वीडियो में आप लोग मिर्ज़ा गालिब की गज़ल पढ़े थे और एक शेर मैं आप लोग को सुनाई थी जो आप लोग को काफ़ी अच्छा लगा और उसका अर्थ आप लोग बोले थे बताने के लिए। एक बार फिर से मैं वो शेर सुनाना चाहती हूँ। काफ़ी मतलब मिर्ज़ा गालिब, देखिए भले ही उनकी माली हालत अच्छी नहीं थी, पैसों की तंगी रहती थी, लेकिन हाँ बहुत बड़े शायर थे। और उन्हीं की एक शेर है कि सिर झुकाने से नहीं होती है नमाज़ अदा, दिल झुकाने पड़ते हैं। सिर झुकाने से नहीं होती है नमाज़ अदा, दिल झुकाने पड़ते हैं। और गालिब ने इस ख़याल में तोड़ दी तशबीह कि नाम क्यों लोग गिन गिन कर उसका, जो देता है बेहिसाब हमें। इसका अर्थ मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि सिर झुकाने से नमाज़ अदा नहीं होती है। ये नहीं कि दिन भर गुनाह करके आए, गुनाह करके आए, पाप वगैरह करके आए और आकर सिर झुकाकर नमाज़ पढ़ लिए तो नमाज़ अदा हो गई। क्या वो नमाज़ अदा होगी? बेशक नहीं। नमाज़ अदा होने के लिए ज़रूरी है कि आप खुदा के सामने दिल से झुके, आपका मन और दिल बिल्कुल साफ़ और पाक होना चाहिए, सच्चा होना चाहिए। दिल से झुकेंगे तो आपकी नमाज़ अदा होती है। और गालिब ने इस ख़याल में तोड़ दी तस्बीह। तस्बीह तो आप लोग जानते हैं जिस पर अल्लाह का नाम लिया जाता है, आप बोल सकते हैं कलमा दरूद वगैरह पढ़ा जाता है गिन गिन कर। तो वही बोल रहे हैं मिर्ज़ा गालिब कि गालिब ने इस ख़याल में तोड़ दी तस्बीह कि क्यों नाम लूँ गिन गिन कर उसका, जो देता है बेहिसाब हमें। यानी कि उसका नाम, ऊपर वाले का नाम, खुदा का नाम मैं गिन गिन कर क्यों लूँ, जबकि वो हमें बेहिसाब देता है। ऊपर वाला खुदा हमें बेहिसाब देता है, वो कोई हिसाब नहीं रखता है। तो फिर हम लोग तस्बीह पर गिन गिन कर नाम क्यों रखें, मतलब गिन गिन कर कलमा और दरूद क्यों पढ़ें। और ऐसा बहुत ज़्यादा औरतों में होता है, गिन गिन कर तस्बीह पढ़ते हैं ना तो कलमा दरूद गिन गिन पढ़ते हैं, गिन गिन कर पढ़ती हैं लोग। क्या बोला जाता है, इतना हज़ार हम लोग कलमा पढ़े हैं, इतना तस्बीह पढ़े हैं, इतना नमाज़ पढ़े हैं, पचास रकात तो बारह रकात, बीस रकात नमाज़ पढ़े हैं, इतना हज़ार कलमा, इतना हज़ार तस्बीह, इतना हज़ार दरूद, मतलब गिन गिन कर सबसे ज़्यादा ये औरतों में देखा जाता है कि गिन गिन कर पढ़ती हैं और बकसती हैं या फिर मौलवी मौलाना से बख्शवाती हैं, ठीक है, जो भी हो। लेकिन ये बात सोचिए कि गालिब ने इस ख़यालात को कितने अच्छे तरीके से शायरी के अंदाज़ में ढाल दिया है कि गालिब ने इस ख़याल में तोड़ दी तशबीह के नाम क्यों लोग गिन गिन कर उसका, जो देता है बेहिसाब हमें। जब ऊपर वाला खुदा बेहिसाब हम लोगों को देता है, जब वो कोई हिसाब नहीं रखता है, तो हम लोग क्यों हिसाब रखें। हम लोगों को भी बेहिसाब पढ़ना चाहिए, बेहिसाब जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पढ़ना चाहिए। और अंत में हमें यही सोचना चाहिए कि हम इतना ज़्यादा पढ़ लिए फिर भी खुदा के सामने ये कम ही है।
खोल कर पढ़ो कलमा, दुरूद, नमाज, कुरान शरीफ, और लास्ट में यही सोचो कि जितना भी हम पढ़े ना ये बहुत कम है, हिसाब नहीं रखना चाहिए। तो वही बोल रहे थे मिर्ज़ा गालिब और इस शेर का यही अर्थ हुआ। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। खैर यहाँ पर आते हैं हम लोग yagana changezi के बारे में पढ़ते हैं। yagana changezi भी बहुत बड़े शायर थे। इनका पूरा नाम था मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास yagana changezi, याद रखिएगा पूरा नाम। अगर क्वेश्चन पूछेगा कि yagana changezi का पूरा नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा मिर्ज़ा वाजिद हुसैन यास yagana changezi. और इनकी पैदाइश हुई थी 17 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी पटना सिटी के मुगलपुरा में। अठारह सौ चौरासी से आप लोग को कुछ याद आ रहा है? यहाँ पर हिस्ट्री में चले जाइए। अठारह सौ चौरासी में भारत का वायसराय कौन बना था? डफरिन बना था। भारत का वायसराय डफरिन था। देखिए अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी तक तो कौन था? आ, क्या नाम है उसका, लिटन था। अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी तक लिटन, उसके बाद से अस्सी से चौरासी तक रिपन था, और उसके बाद से चौरासी से लेकर अट्ठासी तक डफरिन था। तो अठारह सौ चौरासी में yagana changezi की पैदाइश हुई और अठारह सौ चौरासी में ही भारत का वायसराय डफरिन बना था। और याद रखिएगा ठीक एक साल के बाद यानी कि अठारह सौ चौरासी में yagana changezi changezi की पैदाइश हुई ना, जन्म हुआ इनका, तो ठीक एक साल के बाद यानी कि अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी और स्थापना करने वाले थे एओ ह्यूम। ठीक है, अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना हुई थी, ये याद रखना है। ठीक, मतलब जब कांग्रेस की स्थापना हुई इसके एक साल पहले अठारह सौ चौरासी में yagana changezi की पैदाइश हुई थी। ठीक है, I hope यहाँ पर थोड़ा सा हिस्ट्री में भी लेकर चले जाइए, साथ साथ हिस्ट्री भी याद कीजिए, जीके वगैरह। ठीक है, पटना सिटी के मुगलपुरा में। आगे बढ़ते हैं। yagana changezi के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मिर्ज़ा गुलाम हुसैन उर्फ मिर्ज़ा प्यारे साहब, मतलब इनका उर्फ था मिर्ज़ा प्यारे साहब। हर किसी का अपना अपना अलग उर्फ होता है। उर्फ का मतलब क्या, जो नाम बचपन से ही माता पिता पुकारते चले आते हैं, ठीक है, नुक्स या फिर खूबी के वजह से, उसी वजह से। तो मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन जो है ना, इनका उर्फ़ क्या था, मिर्ज़ा प्यारे साहब। और yagana changezi की इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा की बात कर लें तो इनको मिला था इब्तदाई तालीम मौलाना सईद हसरत के मदरसे से, और फिर वहाँ पर तालीम हासिल करने के बाद आगे चले गए Mohammedan Mohammedan Anglo Arabic school, Patna city में ही एक था मोहम्मडन एंग्लो अरबिक स्कूल, वहाँ पर जाकर तालीम हासिल किए। मतलब पहले तो मौलाना सईद हसरत के मदरसे से तालीम हासिल किए थे, इब्तदाई तालीम, उसके बाद से इस स्कूल में चले गए मोहम्मडन एंग्लो अरबिक स्कूल, ठीक है, जो कि पटना सिटी में ही था। उन्नीस सौ तीन में एंट्रेंस पास करके उन्नीस सौ चार में कलकत्ता गए, लेकिन फिर पटना वापस आ गए। देखिए उन्नीस सौ तीन में yagana changezi एंट्रेंस पास किए थे और उन्नीस सौ चार में कलकत्ता चले गए। लेकिन कलकत्ता गए तो वहाँ की जो आब हवा है इनको रास नहीं आई, वहाँ पर इनका मन नहीं लगा, आप बोल सकते हैं, तो फिर वापस चले आए पटना इलाज के लिए। फिर ये लखनऊ भी गए थे उन्नीस सौ पाँच में, जगह जगह गए, बहुत ज़्यादा ये अलग अलग जगह गए। उन्नीस सौ तेरह में हकीम मिर्ज़ा इलाज के लिए गए थे लखनऊ उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है। आगे देखिए उन्नीस सौ पाँच याद रखिएगा, बंगाल विभाजन, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन हुआ था, ठीक है। लेकिन फिर उन्नीस सौ उन्नीस सौ ग्यारह में जो है ना बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया। शायद हार्डिंग द्वितीय था, उसने क्या कर दिया, बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया। लेकिन फिर से दोबारा उन्नीस सौ बारह में बंगाल का विभाजन हो गया, यानी कि बंगाल से बिहार अलग हो गया, ठीक है। और उन्नीस सौ छत्तीस में बिहार से उड़ीसा अलग हो गया और दो हज़ार में बिहार से झारखंड अलग हो गया। सब इसी तरह अलग होता चला गया। तो याद रखना है, इलाज के लिए लखनऊ उन्नीस सौ पाँच में yagana changezi गए थे और उन्नीस सौ पाँच में ही बंगाल का विभाजन हुआ विभाजन हुआ था। लेकिन उन्नीस सौ ग्यारह में विभाजन रद्द भी हो गया था, दोबारा विभाजन हुआ उन्नीस सौ बारह में, ठीक है। और उन्नीस सौ तेरह हकीम मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी शिराज़ी के साहबजादी कनीज़ हुसैन से yagana changezi की शादी हो गई। उन्नीस सौ तेरह में हकीम मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी शिराज़ी की साहबजादी कनीज़ हुसैन से शादी हो गई। किसकी? yagana changezi की। याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। yagana changezi की शादी किससे हुई? ऑप्शन में दिए रहेगा कनीज़ हुसैन, टिक कर दीजिएगा। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी तक, ये भी इंपॉर्टेंट है। इब्तदाई तालीम मौलाना हसरत मौलाना सईद हसरत के मदरसे से, ये भी क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट लगा दे रही हूँ। और एक ये इंपॉर्टेंट लगा दे रही हूँ कनीज़ हुसैन, ठीक है। और उन्नीस सौ तेईस ईस्वी तक अवध अखबार में ये नौकरी किए थे। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कहाँ पर नौकरी किए थे yagana changezi, तो अवध अखबार में, ठीक है, उन्नीस सौ तेईस तक। और उसके बाद रेलवे में ये क्लर्क बन गए yagana changezi. देख रहे हैं आप लोग, अलग अलग जगह पर ये नौकरी किए थे, कभी लखनऊ गए, कभी कलकत्ता गए, फिर वापस कहाँ आ गए, पटना आ गए। इलाज के लिए लखनऊ गए थे। अवध अखबार में इन्होंने उन्नीस सौ तेईस ईस्वी तक काम किया, उसके बाद से रेलवे में क्लर्क हो गए। उन्नीस सौ चौबीस में ये इस्लामिया हाई स्कूल में मुलाजमत करने लगे। उन्नीस सौ चौबीस में क्या करने लगे? इस्लामिया हाई स्कूल में मुलाजमत यानी कि जॉब करने लगे। उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में असगर गोंडवी और जिगर मुरादाबादी के साथ फिर वापस लाहौर आ गए और लाहौर आकर उर्दू मरकज़ नाम का एक एजुकेशनल डिपार्टमेंट था, यहाँ पर काम करने लगे। इससे वाबस्ता हो गए यानी कि संबंधित हो गए, ठीक है। और लाहौर जब आए ना तो वो वहीं पर yagana changezi की मुलाकात अल्लामा इकबाल से हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी के आखिर में हैदराबाद चले गए थे yagana changezi. उन्नीस सौ सत्ताईस के आखिर में हैदराबाद चले गए थे और उन्नीस सौ बयालीस में ये फाइनली रिटायर हुए थे और फिर लखनऊ वापस आ गए। उनके दोनों yagana changezi के दोनों बेटे और बड़ी बेटी, दो बेटे थे और एक बड़ी बेटी थी, तो yagana changezi के दोनों बेटे और बड़ी बेटी और उनकी बेगम यानी कि बेगम यगाना, बेगम यगाना का मतलब क्या, yagana changezi की बेगम, तो उनकी बेगम, दोनों बेटे और बड़ी बेटी उन्नीस सौ इक्यावन में पाकिस्तान चले गए थे। इनका सारा फैमिली ही पाकिस्तान चला गया था, ये अकेले छूट गए थे हिंदुस्तान में, ठीक है। तो अब ये क्या करते, ये भी चले गए पीछे पीछे पाकिस्तान अपने फैमिली के पास। और उसके बाद से उन्नीस सौ बावन में ही अपने फैमिली को फिर वापस हिंदुस्तान ला दिया। उन्नीस सौ इक्यावन में इनके सभी फैमिली यानी कि फैमिली यानी कि बेटे, बड़ी बेटी, उसके बाद से इनकी बीवी पाकिस्तान चले गए थे, तो पीछे पीछे yagana changezi भी गए थे पाकिस्तान, लेकिन फिर अपने फैमिली के साथ वापस उन्नीस सौ बावन में हिंदुस्तान लौट आए। ठीक है, इंतकाल, आखिरकार इनका इंतकाल हो गया था तीन नहीं तो चार फरवरी, कंफर्म नहीं है, अगर ऑप्शन में तीन देगा तो तीन लगा दीजिएगा, चार देगा तो चार लगा दीजिएगा। ठीक है, तो तीन नहीं तो चार, चार फरवरी को उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में yagana changezi की मौत हो गई, यानी कि इनका इंतकाल हो गया और विक्टोरियागंज में इनको दफन कर दिया गया। ठीक है, और इनकी अहम किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, निश्तर यास, आयात आयात वजदानी और तराना, ये कुछ वगैरह वगैरह और भी है, बस इतना ही इम्पोर्टेंट है। वैसे तो अहम किताबों से क्वेश्चन नहीं पूछा है, लेकिन हो सकता है पूछ दे, अब बिहार बोर्ड का क्या गारंटी लेकर हम बैठे हैं। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकता है, इसीलिए हर एक एक पॉइंट जो जो इम्पोर्टेंट था और आप लोग के बुक में दिया गया था वो हर एक पॉइंट आप लोग को बता दी। yagana changezi के बारे में आप लोग सब कुछ जान चुके हैं अभी तक। ठीक है, तो अब चलिए इनकी गज़ल को पढ़ते हैं। वीडियो को शेयर ज़रूर करें। देखिए अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं और लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक करें। जो कुछ भी मैं आप लोग को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो लाइक कर दे तुरंत और शेयर कर दे, जितना ज़्यादा आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट, फिर हम लोग दोनों गज़ल को एक एक करके प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ समझेंगे। यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग yagana changezi के पहले गज़ल को पढ़कर उसका अर्थ समझ लेते हैं और फिर दूसरे गज़ल को भी अर्थ पढ़कर प्रत्येक लाइन का अर्थ मैं आप लोग को समझाऊंगी, टेंशन नहीं लीजिए। सबसे पहले पहले गज़ल को पढ़ते हैं। देखिए स्टार्टिंग में yagana changezi लिखे हैं पहले गज़ल के स्टार्टिंग में कि अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या, हवस ने शौक़ के पहलू दबाए हैं क्या क्या। इसका मतलब ये हुआ कि अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या। अदब जो है ना दिल की ख्वाहिशों पर रोक लगाता है। जो भी आपके अरमान है, दिल की ख्वाहिश है, उस पर रोक लगाने का काम कौन करता है? अदब करता है, ताकि आप हमेशा सही रास्ते पर चलते रहें, नेकी के रास्ते पर चलते रहें। एग्जाम्पल देकर मैं आप लोगों को समझाती हूँ। आप लोगों को बहुत ज़्यादा मन करता होगा कि हम लोग बेधड़क बिना किसी टेंशन के मोबाइल चलाते रहें, दिन भर twenty four into seven hours हम लोग मोबाइल चलाते रहें, कोई रोक टोक करने वाला ना हो। बहुत ज़्यादा आप लोगों को मन करता होगा रील्स वगैरह देखने का, शॉर्ट्स वीडियो देखने का, मोबाइल चलाने का बहुत ज़्यादा मन करता होगा। लेकिन क्या अदब आप लोगों को ये करने की इजाज़त देता है? तहज़ीब आपको इजाज़त देता है? नहीं। तो अदब आपके दिल के ख्वाहिशों पर रोक लगाने का काम करता है और हमेशा सही और नेकी के रास्ते पर चलाता है अदब। तो वही बोला जा रहा है कि अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या और हवस ने शौक़ के पहलू दबाए हैं क्या क्या। और ये जो हवस होता है ना वो आपके शौक़ को उजागर करता है, यानी कि हवस चाहता है कि आप अपने शौक़ को पूरा करें, हवस चाहता है कि आप दिन भर रात भर twenty four into seven hours mobile चलाते रहें। हवस तो आपको और भी ज़्यादा एक्टिव करता है, प्रेरित करता है कि आप अपना शौक़ पूरा करें, जो भी आपकी दिल की ख्वाहिश है उसको पूरा करें।
हवस आपको उत्तेजित करता है, लेकिन अदब आपको रोकता है कि नहीं रुको, ये बिल्कुल गलत काम है, मैं तुम्हें कभी इजाज़त नहीं दूंगा कि तुम दिन भर मोबाइल चलाओ, ठीक है। तो अदब आपको सही रास्ता दिखाता है, दिल की ख्वाहिशों पर रोक लगाता है, लेकिन हवस जो है ना आपके अपने शौक़ और ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए प्रेरित करता है, ठीक है। इसी फरेब ने मारा कि कल है कितनी दूर, इस आज कल में अबस दिन गवाए हैं क्या क्या। यहाँ पर yagana changezi बोल रहे हैं कि इसी फरेब ने मारा कि कल है कि कितनी दूर, यानी कि मैं इसी फरेब में, इसी धोखे में रहा और यही धोखा हमें मार दिया कि कल है कितनी दूर, यानी कि मैं कोई भी काम कल पर टाल देता था कि हाँ कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, ठीक है। और ये कल कल करते, यानी कि आज कल करते करते अब बस दिन गवाए हैं क्या क्या। और इसी तरह मैं आज कल करते करते बहुत ज़्यादा दिन गवा दिया हूँ और आज ऐसा समय है कि मेरे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसी फरेब ने मारा, इसी धोखे ने मुझे मार दिया कि कल है कितनी दूर, कल तो बहुत ज़्यादा दूर है, कल कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और इसी आजकल में मैं बहुत ज़्यादा दिन गंवा दिया। इस तरह आप लोगों को नहीं करना है। हमें पता है कि आप लोग, आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा, आप लोग सोचते होंगे कल पढ़ लेंगे, आज ये टॉपिक नहीं समझ में आया कल पढ़ लेंगे। फिर कल जब आप लोग पढ़ने बैठेंगे सोचेंगे कल तो, आज तो सैटरडे है, सोमवार से पढ़ेंगे, सोमवार आएगा तो बोले एक तारीख। इस तरह ना आप लोगों का दिन तारीख से मिलता है और ना तारीख दिन से मिलता है। और इस तरह करते करते स्टूडेंट जो है ना एक बीमारी का शिकार हो जाता है जिसका नाम है बहाना साइटिस। और ये बहाना साइटिस बीमारी इंसान को कभी सक्सेस होने देती ही नहीं है। लाइफ में आप कभी नहीं सक्सेस हो सकते अगर आप लोगों को बहाना साइटिस बीमारी हो गई है तो। और इसका इलाज भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। बहाना साइटिस का सबसे असरदार और रामबाण इलाज है ज़िद। अगर आपके अंदर ज़िद आ गया, आप ज़िद कर लिए कि नहीं कुछ भी हो जाए हमको ये काम आज ही करना है, हमको आज ही पढ़ना है, अभी पढ़ना है, तो फिर ये बहाना साइटिस जैसी बीमारी जो है ना जड़ कर, जड़ से उखड़ कर ख़त्म हो जाएगी। यानी कि जड़ से आप लोग उखाड़ कर फेंक सकते हैं, ख़त्म हो सकती है जड़ से बहाना साइटिस नाम की बीमारी, ठीक है। तो बहाना साइटिस का सबसे बड़ा इलाज, रामबाण इलाज क्या है? ज़िद। ज़िद करिए आप लोग पढ़ने की। अगर नहीं समझ में आ रहा है ना कोई भी टॉपिक तो सोचिए हमको क्यों नहीं समझ में आ रहा है, हम आज अभी समझेंगे क्यों नहीं समझ में आ रहा है। पूरा अब तो डिजिटल ज़माना हो गया ना, मोबाइल है आप लोगों के पास, यूट्यूब पे गूगल पर सर्च करके पूरा उसको समझने की कोशिश कीजिए आखिर क्या बोल रहा है, ये टॉपिक क्या है, हमको क्यों नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है ना। बहाना साइटिस का सबसे बड़ा इलाज, रामबाण इलाज, ज़िद। ज़िद कर लीजिए कि हमको ये काम आज ही करना है, मतलब अभी करना है, तो बहाना साइटिस नाम का बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए दूसरे, दूसरे नहीं तीसरे शेर में yagana changezi लिखे हैं कि पहाड़ काटने वाले ज़मीन से हार गए, इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या। पहाड़ काटने वाला फरहाद को बोला जाता है। शीरी फरहाद का कहानी है कोई, और उसमें भी मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ कि शीरी फरहाद का कहानी क्या है। वैसे आप लोगों को पता होगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और यहाँ पर सिर्फ इतना बताया जा रहा है कि पहाड़ काटने वाला कौन था। पहाड़ काटने वाला फरहाद था। शीरी और फरहाद की कहानी है कुछ, एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और शीरी जो है ना, शीरी के पिताजी वो फरहाद से बोले कि अगर तुमको मेरी बेटी से निकाह करना है, शादी करना है, तो सामने देख रहे हो ना पहाड़, उसको काट कर और बीच से दरिया निकाल दो, तब मैं तुम्हें अपनी बेटी से शादी करने के लिए आ, क्या इजाज़त दे दूँगा। तो फिर फरहाद जो है ना, शीरी से बेचारा मोहब्बत करता था, उससे शादी करने के लिए चला गया पहाड़ काटने के लिए। और काटते काटते वर्षों बीत गए, काटते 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 एक दिन ऐसा आया कि वो काट दिया और बीच में से दरिया भी निकाल दिया, ठीक है, नदी भी बहा दिया। लेकिन उसी वक्त, उसी दिन उसको पता चला कि उसकी जो महबूबा है शीरी, उसका इंतकाल हो गया है। अब बताइए, भले ही वो जीत गया, पहाड़ को काट कर बीच में से दरिया निकाल दिया, ये जीत गया, लेकिन फिर लास्ट में उस वो हार गया, अपने अपने अपना सर भी कलम कर देता है और वो भी उसी वक्त मर जाता है, उसका भी इंतकाल हो जाता है। तो यहाँ पर बोला जाता है उतना पहाड़ काटने वाला ताकतवर इंसान भी जो है ना, पहाड़ काटने वाला उतना ताकतवर इंसान ज़मीन से हार गया। जो इंसान पहाड़ काट दिया, इतना ज़्यादा ताकतवर है, वो भी ज़मीन से हार गया, यानी कि उसको भी अंत में ज़मीन में ही दफन होना पड़ा। इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या, और इसी ज़मीन में बड़े बड़े दरिया समाये हुए हैं, समुद्र सागर महासागर इसी ज़मीन में समाये हुए हैं। और चाहे इंसान कितना भी बड़ा क्यों ना हो जाए, ज़मीन से हार जाता है। कितना भी बड़ा क्यों ना हो जाए इंसान, उसको अंत में ज़मीन में ही दफन किया जाता है। तो वही बोला जा रहा है कि पहाड़ काटने वाला ज़मीन से हार गया, इस ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या। बड़े बड़े लोग प्रधानमंत्री हो गए, मुख्यमंत्री हो गए, एसपी, डीएसपी, एसडीएम, डीएम वगैरह जितने भी हैं बड़े बड़े लोग जो अपने आप को बहुत बड़ा मानते हैं, इंतकाल हो जाने के बाद ना उसको हर इंसान को ज़मीन में ही दफन होना पड़ता है। हम भी इंतकाल कर जाएंगे, हम भी एक दिन ज़मीन में दफन हो जाएंगे। तो हर इंसान ज़मीन से हार जाता है। बुलंद हो तो खुले तुझ पे ज़ोर पस्ती का, बड़े बड़ों के कदम डगमगाए हैं क्या क्या। यहाँ पर बोला जा रहा है कि बुलंद बुलंदी पर यानी कि ऊंचाई पर कोई इंसान रहता है ना, उसी को पता रहता है नीचे के स्तर का हाल, यानी कि ऊपर से गिरने के बाद क्या हाल होगा। जो इंसान बुलंदी पर है, ऊंचाई पर, उसी को पता रहता है, वरना तो जो नीचे के स्तर पर है, यानी कि पस्ती पर है या निचले वाले स्तर पर है, उसको क्या पता है कि ऊपर से गिरने के बाद क्या होगा, यानी कि बुलंदी के पर जाने के बाद क्या होता है उसको क्या पता, तो ज़मीन पर है, ठीक है। जो इंसान बुलंदी पर है उसको पता है कि नीचे गिरने के बाद क्या होगा, और वही इंसान जो है ना, यानी कि बड़े बड़े लोग उनके कदम डगमगाए हैं क्या क्या। बड़े बड़े लोग जो है ना, वो जब नीचे स्तर को देखते हैं, पस्ती को देखते हैं, तो उनके कदम डगमगा जाते हैं, ठीक है। खुशी में अपने कदम चूम लूँ तो ज़ेबा है, वह लग्जिशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या। यहाँ पर बोल रहे हैं yagana changezi कि खुशी में अपने कदम चूम लूँ तो ज़ेबा है वो लग्जिशों पे मेरी मुस्कुराए। इसका मतलब ये हुआ कि मैं रास्ते से होकर जा रहा था, yagana changezi का कहना है कि मैं रास्ते से होकर जा रहा था और अचानक मैं लड़खड़ा गया और फिर मैं गिर गया। तो जब मैं लड़खड़ा कर गिर गया ना, तो मुझे देखकर किसी और के चेहरे पर हंसी आ गई, मुस्कुराहट आ गई। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा और ऐसा लगा ना कि मैं अपने पैर को उठाकर चूम लूँ कि मेरे इस लड़खड़ाहट और गिरने की वजह से, पैर की वजह से किसी दूसरे इंसान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई है। ठीक है, वही यहाँ पर बोला जा रहा है। और शायद हो सकता है कि किसी दूसरा इंसान आ, मतलब बोल रहे हैं वो उनकी महबूबा हो, ऐसा भी हो सकता है। खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ क्या हूँ, खुद अपनी ज़ात पे शक दिल में आए हैं क्या क्या। yagana changezi अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं यगाना, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं अपने आप को, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ मैं क्या हूँ, खुद अपनी ज़ात पर शक दिल में आए हैं क्या क्या। मतलब मेरे दिल में अपने ज़ात पर शक हुआ है, मतलब शक, अपने आप पर शक होता है कि मैं कौन हूँ मैं क्या हूँ, ये तरह तरह के ख्यालात आते हैं। तो ये पहला गज़ल कंप्लीट, बहुत ही लंबा है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी भी हो रही है और इतना एफर्ट डालकर मैं आप लोगों को सारा पढ़ा रही हूँ, इतना मेहनत कर करके। तो इतना मेहनत करने के लिए एक लाइक तो बनता है और शेयर जितना ज़्यादा हो सके ज़रूर करिएगा। देखिए जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ, इतना मेहनत कर कर के समझा रही हूँ, तो इतना तो बनता है कि आप लोग लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अब चलिए दूसरे गज़ल को समझ लेते हैं। दूसरे गज़ल के स्टार्टिंग में मिर्ज़ा yagana changezi लिखे हैं कि मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। यहाँ पर जो है ना बोल रहे हैं yagana changezi कि मैं मैं और मेरा दिल अलग अलग है। यहाँ पर अपने आप को और अपने दिल को अलग अलग बताए हैं, अलग अलग जाहिर किए हैं। yagana changezi बोल रहे हैं कि मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, यानी कि मुझे अपनी दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना, यानी कि मेरा जो दिल है वो मुझसे अलग है, मेरा दिल ख़ता किया है, मैं थोड़ा ना ख़ता किया हूँ, मेरा दिल यानी कि मेरा दिल गलती किया है, मैं गलती थोड़ा ना किया हूँ, तो मुझे अपने दिल की ख़ता पर शर्माना नहीं आता। और पराया जुर्म यानी कि जुर्म मेरा दिल किया है, मैं थोड़ा ना किया हूँ, तो पराया जुर्म को मैं अपने नाम क्यों लिखवाऊँ, पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। तो वही बोल रहे हैं मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, यानी कि मुझे अपने मेरा मैं अलग हूँ, मेरा दिल अलग है और मेरे दिल ने ख़ता की है, मेरे दिल ने गलती की है, तो मैं शर्माऊँ क्यों, मुझे दिल की ख़ता पर शर्माना नहीं आता। और पराया जुर्म यानी कि पराया मेरा जो जो दिल है ना वो पराया है, उसने गलती की है, उसने जुर्म किया है, तो पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। ठीक है, आगे बढ़िए। मुझे ऐ ना खुदा आखिर किसी को मुंह दिखाना है, बहाना करके तन्हा पार उतर जाना नहीं आता। दरिया है और दरिया को पार करके उस पार जाना है, और उस पार जाकर मुझे किसी को मुंह दिखाना है। बोल रहे हैं ए नाखुदा, नाखुदा कहते हैं जो दरिया को पार कराता है, तो वही बोल रहे हैं yagana changezi, ए नाखुदा मुझे दरिया को पार करके उस पार जाना है और किसी को मुंह दिखाना है, और मैं यूँ बहाना करके अकेले दरिया को पार नहीं कर सकता, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं सबसे पहले बूढ़े बच्चे सभी लोगों को इस दरिया को पार करा दूँ और उस पार पहुँचा दूँ, और तब लास्ट में मैं इस दरिया को पार करूँ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मुसीबत का पहाड़ आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, मुझे सर मार के तीसरे से मर जाना नहीं होता, मर जाना नहीं आता। तीसरा का मतलब होता है पत्थर। ठीक है, मुसीबत का पहाड़ है आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, बिल्कुल सही बात है। मुसीबत का पहाड़, परेशानी ज़िंदगी में आती है तो हमेशा के लिए थोड़ा आती है, किसी दिन तो कटेगी। ठीक है, तो वही बोला जा रहा है कि मुसीबत का पहाड़ है आखिर किसी दिन कट ही जाएगा, मुझे सर मार कर तीसरे से मर जाना नहीं आता, यानी कि मुझे परेशानियों को देखकर घबरा कर तीसरे से यानी कि पत्थर से सर मारकर मर जाना नहीं आता। मैं परेशानियों से लड़ने वाला इंसान हूँ, मैं यूँ पत्थर से सर मारकर मर नहीं सकता, यूँ घबरा नहीं सकता परेशानियों से। और ये मुसीबत परेशानियाँ कुछ दिनों के लिए के लिए आई है ना, एक दिन कट ही जाएंगी, ये भी चली जाएंगी, और इसीलिए मुझे सर मारकर पत्थर से मर जाना नहीं आता। मैं लड़ूंगा और मरते दम तक परेशानियों से लड़ूंगा। ठीक है, दिले बेहौसला है एक ज़रा सी ठेस का मेहमा, वह आंसू क्या पिएगा जिसको गम खाना नहीं आता। बिल्कुल सही बात है। दिले बेहौसला है यानी कि दिल जो है ना बेहौसला है, इसको ज़रा सी भी ठेस लगती है ना तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है। और वह आंसू क्या पिएगा जिसको गम खाना नहीं आता। जिस इंसान को गम खाना नहीं आता, जिस इंसान को कभी गम ही नहीं मिला है, कभी परेशानी का सामना ही नहीं हुआ है, वो इंसान गम क्या पिएगा। जैसे ही उसको गम मिलेगा ना, उसकी आंखों से आंसू झरझर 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 गिरने लगेंगे। इंसान अपने आंखों से आंसू, वही इंसान अपने आंखों से आंसू नहीं आने देता है जो अपने ज़िंदगी में ढेर सारे मुश्किलों, परेशानियों और गमों को सहा हो, गमों को देखा हो, वही इंसान अपने आंसू को पी लेता है। वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि वह आंसू क्या पिएगा, वह इंसान आंसू क्या पिएगा जिसको गम खाना नहीं आता, जो इंसान गम को देख नहीं सकता, गम जिसके ज़िंदगी में कभी आया ही नहीं है, वो इंसान क्या आंसू पिएगा, उसके आँख से तो आंसू आ ही जाएगा। लेकिन जिसको हमेशा गम मिला है वो इंसान अपने आंसू को पी लेगा, उसके आँख से आंसू नहीं आएगा। और देखिए ये बात बिल्कुल सही है, अगर इंसान को जिम्मेदारियाँ दिया जाता है ना, तभी इंसान अपने ज़िम्मेदारी को समझता है। बच्चा है, कभी मतलब फैमिली में भी ऐसा होता है, जिस बच्चे को ज़्यादा जिम्मेदारी बचपन से ही मिली रहती है ना, तो वो आगे जाकर बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार व्यक्ति बनता है और ज़िम्मेदारियों को समझता है। लेकिन जिस बच्चे को परिवार वाले बहुत ज़्यादा लाड प्यार देते हैं ना और जिम्मेदारियों से दूर रखते हैं, वही बच्चा आगे जाकर बिगड़ता है। इस ये बहुत बड़ा बात है। यहाँ पर भले ही गम की बात हो रही है कि जिस इंसान को गम मिला हो वो आंसू को पी लेता है, ठीक है, वो अपने मतलब दुख को, अपने गम को नहीं दिखाता है। और जिस जिस इंसान को गम कभी भी नहीं मिला हो और पहली बार गम मिल रहा हो तो उसके आँख से तो आंसू आना लाजमी है। उसी तरह जिस बच्चे को परिवार वाले जिम्मेदारियां बचपन से ही दे दिए रहते हैं ना, तो आगे जाकर बहुत जिम्मेदार व्यक्ति बनता है। लेकिन जिस बच्चे को बचपन से ही लाड दुलार दिया जाता है ना, वो आगे जाकर पक्का बिगड़ता है, क्योंकि उसको जिम्मेदारी का कोई मतलब ए बी सी डी भी नहीं पता रहता है। ठीक है, आगे बढ़िए। दिले, अच्छा ये तो मैं बता दी, दिले बेहौसला है एक ज़रा सी ठेस का माँ, यानी कि दिल जो है ना बेहौसला है, ज़रा सी ठेस लग जाती है तो दुखने लगता है, दर्द करने लगता है। ठीक है, आगे बढ़िए। असीरो शौक की आज़ादी मुझे भी गुदगुदाता है, मगर चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। बोल रहे हैं कि असीरों यानी कि ग़ुलामों, शौक की आज़ादी मुझे भी गुदगुदाता है, यानी कि ये आज़ादी का शौक़ है, ये मुझे भी अंदर से गुदगुदाता है कि मैं भी आज़ाद हो जाऊं, मगर चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। लेकिन चादर मेरी जितनी है उतना ही ना मैं पैर फैलाऊंगा, अपनी चादर से बाहर मुझे पैर फैलाना नहीं आता। हाँ, अगर पैर फैलाना है तो आप लोग क्या कीजिए, नया चादर ला लीजिए एकदम बड़ा सा, और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा पैर फैलाइए। ठीक है, वो इसमें नहीं लिखा है, मैं अपने आप से बोल रही हूँ। यहाँ पर बस कहने का मतलब ये है कि yagana changezi बोल रहे हैं कि मुझे भी आज़ादी का शौक़ गुदगुदाता है, लेकिन मुझे अपनी चादर से बाहर पैर फैलाना नहीं आता, यानी कि मेरे अंदर लिमिटेशन है, ठीक है, बाउंड्री है, मुझे इतने ही दूर में अपना पाँव को फैलाना है, इसी वजह से अपनी चादर से बाहर पाँव फैलाना नहीं आता। लेकिन अगर पाँव फैलाना है तो क्या करो, नया चादर खरीद लाओ एकदम बड़ा सा। आगे बढ़िए, लास्ट लाइन, ठीक है, लास्ट शेर आप बोल सकते हैं इस गज़ल का। सरापा राज हूँ मैं, क्या बताऊँ, कौन हूँ क्या हूँ, समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता। यहाँ पर yagana changezi कह रहे हैं कि सरापा राज हूँ, यानी कि सर से पैर तक राज हूँ मैं, राज ही राज हूँ, क्या बताऊँ कौन हूँ मैं क्या हूँ, समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता। मैं कौन हूँ क्या हूँ मैं समझता हूँ, मैं जानता हूँ, लेकिन दुनिया को समझाने नहीं आता कि मैं कौन हूँ। मैं सर से लेकर पैर तक राज हूँ, ये मैं जानता हूँ, मैं कौन हूँ क्या हूँ जानता हूँ, लेकिन दुनिया को समझाने नहीं आता। तो यहाँ पर फाइनली आप लोगों का दोनों चैप्टर कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों को हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा, दोनों गज़ल का खुलासा समझ में आया होगा, प्रत्येक लाइन को पढ़कर अर्थ बता दी। yagana changezi के बारे में भी आप लोग हर एक डिटेल समझ गए। वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ अगर समझ में आया है तो लाइक करें, ज़रूर करें, लाइक करके ही जाएँ और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ सभी लोगों के पास शेयर कर दें, ठीक है, और स्टेटस वगैरह लगा दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।